नमस्कार दोस्तों, मैं श्रेया आपका हमारी यूट्यूब चैनल वारल करंट में स्वागत करती हूँ, जहां पर हम आपको देश और दुनिया की बाकी खबरों से रूबरू कराते हैं, तो चलिए, शुरू करते हैं, तीस वाट फास्ट चारजिंग सपोर्ट के साथ, रियलमी का नया पावर बैंक लाँच, जी हां, रियलमी तीस वाट दार्ट चार्ज 10,000 mH पावर बैंक को भारत में लाँच कर दिया गया है, जैसे कि आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे, यह पावर बैंक किसी भी सपोर्ट डिवाइस को 30 वाट की मैक्समम स्पीड से चार्ज कर सकता है, ऐसे में यह किसी भी स्टैंडर्ड 18 वाट चार्जिंग पावर बैंक की तुलना में काफी फास्ट है, शेप और पोर्ट के मामले में इसका डिजाइन पुराने रियलमी पावर बैंक की तरह ही है, रियलमी 30 व खरीद पाएंगे, एक पीला और एक काला, कंपनी ने यह भी जानकारी दी है कि इसकी पहली सेल 21 जुलाई को दोपहर 12 बजे से होगी, ग्रहक इसे फिलिपकार्ट और रियलमी की वेबसाइट से खरीद पाएंगे, इस डिवाइस की स्पेसिफिकेशन के बारे में अगर बा करता है, कंपनी के मताबिक यह प्रोडक्ट टूवे डार्ट चार्ट सपोर्ट करता है, इस पावर बैंक में 30 वाट चार्जिंग स्पीड दी गई है और इसमें यह मल्टिपल फास्ट चार्जिंग सल्यूशन के साथ आता है, इसमें डार्ट, VOOC, क्लिक चार्ज और PD शाम अगर आप सिंगल पोर्ट का इस्तमाल कर रहे हैं, तो यह पावर बैंक आपको 30 वाट का फुल पावर देगा, वही जब आप 2 पोर्ट का इस्तमाल कर रहे हैं, तो आपका टोटल आउटपुट 25 वाट का हो जाएगा यह पावर बैंक 15 लेयर चार्जिंग प्रोटेक्शन से बना है, इसमें ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन, इन्पुट सर्ज प्रोटेक्शन और टेंप्रेचर प्रोटेक्शन शामिल है, इसमें वाइरलेस एरबज और स्मार्ट वियरेबल जैसे AOIT डिवाइसिस को 30 ग्राम है, तो अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहूंगी कि Realme ने कई नई स्पेसिकेशन के साथ इस पावर बैंक को लाँच किया है, अब देखना यह है कि इस पावर बैंक को ग्राहक कितना सरहते हैं, तो आज के लिए बस इतना ही, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप हमारे यूट्यूब चैनल वारल करन को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, धन्यवाद